इम्मत मत खोना अभी बहुत आगे जाना है जिन्होंने कहा था कि तेरे बस का नहीं उन्हें भी करके दिखाना है बदलते लोग और बदलते रिष्टे चाहे दिखाई ना दे लेकिन महसूस जरूर होता है तारीफ वो धोखा है जिसे हम बहुत ध्यान से सुनते हैं और खुद ही उसमें फस जाते हैं सैकरो दर्दमंद मिलते हैं काम के लोग चंद मिलते हैं जब मुशिवत आती है तो सब के दरवाजे बंद मिलते हैं हमें जिन्दगी में वो नहीं मिलता जो हमें चाहिए हमें जिन्दगी में वो मिलता है हम जिसके लायक है जब भी जिन्दगी रुलाए समझना गुनाह माप हो गए और जब भी जिन्दगी हसाए समझना दुआय कुबूल हो गई अभीमान की ताकत फरिस्तों को भी सैतान बना देती है और नम्रता साधारन व्यक्ति को भी फरिस्ता बना देती है जिंदगी के हकीकत को इतना ही जाना है दर्द में अकेले हैं और खुशी में सारा जमाना है क्रोध हमेशा मुर्कता से सुरू होता है और हमेशा पस्चाताप पर खत्म होता है जो मेहनत करता है वही नाम करता है वरना हर कोई अपने पडिवार के पैसों से आराम करता है रिष्टे को दौलत की निगाह से मत देखो क्योंकि अक्सर साथ निभाने वाला इंसान गरीब ही होता है रिष्टे को संभालते संभालते धकान सी होने लगी है रोज कोई न कोई नराज हो जाता है रिष्टे अगर थोड़ा जुपकर भी संभालते हो तो कोई अजीब बात नहीं सूरज भी तो ढल जाता है चांद के लिए ताउम्र साथ निभाने की वो कसमें दो पल में तूट जाती है मुहबबत से बने इन रिष्टों में आकिर कमी कहा रह जाती है कैसी अजीब दास्ता है रिष्टों की कभी एक सच हजारों जूट पर भारी बढ़ जाता है तो कभी एक जूट लाकों सच पर जो रिष्टे तूट जाते हैं वह दोबाड़ा जुडा नहीं करते जैसे मुर्जाय हुए फूल दोबाड़ा खिला नहीं करते हवा में सुनी हुई बातों पर यकीन मत करना कभी कान के कच्चे लोग अक्सर अच्छे रिष्टे खो देते हैं बड़ी छोटी सी है ये जिन्दगी इनमें कैसे सिक्वे कैसे गिले कुछ रिष्टे पुराने रफू किये कुछ तालूक मैंने नए सिले वक्त के साथ साथ बहुत कुछ बदल जाता है लोग भी रास्ते भी एहसास भी और कभी कभी हम खुद भी अपनों से बस उतना ही रूठो कि आपकी बात और सामने वाले की इज्जत बरकरार रहे हम अच्छे थे अच्छे हैं और अच्छे रहेंगे फिक्र वो करे जो बोलते कुछ है करते कुछ है दिखते कुछ है और होते कुछ और ही है सुख दुख तो अतीथी है बारी बारी से आएंगे जाएंगे अगर वो नहीं आएंगे तो हम अनवाव कहां से लाएंगे इंसान की पहचान करनी है तो सूरत से नहीं चरित्र से करिए क्योंकि सोना अक्सर लोहे की तिजोरी में ही रखा जाता है सस्त्र केवल सरीर को घायल कर सकते हैं किन्तु सब्द आत्मा को भी घायल कर देते हैं बहुत से रिष्टे इसलिए खत्म हो जाते हैं क्योंकि एक सही बोल नहीं पाता और दूसरा समझ नहीं पाता जब किसी इनसान के पास राकर उसे खुशी ना दे पाओ तो उससे दूर हो जाओ सायद इसी में वह खुश हो जाए कोई तुमसे रूट जाए तो उसे फारण मना लो अगर जिद सुनू हो गई तो दूरियां और बढ़ जाएगी हमेशा तैयारी के साथ ही रहना मौसम और इनसान कब बदल जाए इसका कोई भडोसा नहीं लोग गलत कहते हैं कि जिन्दगी एक ही बार मिलती है जिन्दगी तो हर रोज मिलती है मौत सिर्फ एक ही बार मिलती है याद रखना जीवन में बुड़ी से बुड़ी परिस्थिती भी अपने साथ आउसर लेकर आती है जरूरत है बस उन्हें पहचानने की किसी को इतना भी हक मत दो कि वो भैसला कड़े कि कब आपको हसना है और कब आपको रोना है अपने वो नहीं होते जो तस्वीर में साथ कड़े होते हैं अपने वो होते हैं जो तकलीफ में साथ कड़े होते हैं चेहरा चाहे कितना भी सुन्दर हो अगर जुवान कडवी हो तो लोग मूह फेर ही लेते हैं अच्छी सूरत से ज्यादा मायने अच्छा सववाव रखता है सूरत तो उम्र के अनुसार बदल जाएगी पर अच्छा सववाव आपका जिंदगी भर साथ देगा बारिस में नहाना आसान तो है लेकिन हर रोज बारिस के सहारे नहीं रह सकते इसी तरह भाग्य से कभी कभी चीजे आसानी से मिल जाती है किन्तु हमेशा भाग्य के भरोसे नहीं रह सकते सच्चा और अच्छा दोस्त एक फूल की तरह होता है जिसे हम तोड़ भी नहीं सकते हैं और छोड़ भी नहीं सकते हैं